हेलो एवरीवन, मैं Shreyas Badiye आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज से हम लोग एक नई सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं जो कि होने वाली है एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री पे। सो, आज मैं आपके सामने एक इंट्रोडक्टरी लेक्चर लेके आया हूं Ancient History of India का, जिसमें आपको ये पता चलेगा कि आपको हिस्ट्री जो है वो किस तरह से पढ़नी है, कौन-कौन से रेफरेंस बुक है, कौन-कौन से टॉपिक आप स्टडी करने वाले हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें रहने वाली है। तभी आपको ये बेसिक आइडिया मिलेगी आज Ancient history के बारे में और आप लोग इसे एक ऑर्गेनाइज्ड पैटर्न में पढ़ पाएंगे। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। सो, आइए हम सबसे पहले ये देख लेते हैं कि हमें एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री से कौन-कौन से टॉपिक कवर करना है। सो, हम सबसे पहले प्री हिस्टोरिक एज में एज से शुरुआत करेंगे, जिसमें हम स्टोन एज की स्टडी करेंगे। स्टोन एज के साथ साथ हम चालकोलिथिक एज भी स्टडी करेंगे। इस तरह से हम यहाँ पे स्टडी करते हैं प्री हिस्टोरिक एज में। तो प्री हिस्टोरिक एज में स्टोन एज स्टडी किया जाएगा, जिसमें आप देखोगे तो पैलियोलिथिक होता है, मीजोलिथिक होता है, नियोलिथिक होता है, उसके साथ साथ चालकोलिथिक एज होता है। ये सब चीज़ें यहाँ पे स्टडी की जाएगी, जो कि होगा हमारा प्री हिस्टोरिक एज में। उसके बाद जो अगला टॉपिक हम स्टडी करेंगे वो होगा हड़प्पन एंड और इंडस सिविलाइजेशन, है ना। तो हड़प्पन या इंडस सिविलाइजेशन जो होगा, यहाँ पे हम हड़प्पन कल्चर के बारे में यहाँ पे बात करेंगे, जिसको एक तरह से ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन भी कहा जाता है। ये सब चीज़ें हम यहाँ पे स्टडी करेंगे। फिर हम उसके बाद आएंगे वैदिक पीरियड में। वैदिक पीरियड में आने के बाद मैं आपको ये बता दूं कि हम वैदिक पीरियड में एडवेंट ऑफ आर्यंस को भी स्टडी करेंगे, ऋग्वेदा से लेके ये पूरा लेटर वैदिक पीरियड और ये सब वैदिक पीरियड हम यहाँ पे स्टडी करने वाले हैं। तो ये होगा हमारा वैदिक पीरियड पे। तो वैदिक पीरियड इसको कहा जाता है क्योंकि इस वक्त वेद जो थे ये आए थे, तो यहाँ पे वैदिक पीरियड होता है। हड़प्पा या इंडस, इंडस सिविलाइजेशन इसको कहा जाता है क्योंकि ये साइट्स का नाम है, ये रिवर का नाम है इंडस, जिसके किनारों पे, जिसके बैंक पे ये सिविलाइजेशन मिला था। तो ये सब चीज़ें हम यहाँ पे स्टडी कर लेंगे, तो इसका करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद हम आगे आएंगे महाजनपद का जो पीरियड था वो, जिसमें हम मगध और बाकी जो किंगडम्स है रिलेटेड टू महाजनपद, ये सब यहाँ पे हम स्टडी करने वाले हैं। इसमें हम ये भी पढ़ेंगे कि जो मगध था वो मगध किस तरह से राइज हुआ, किस तरह से ग्रो हुआ और किस तरह से वो उस सक्सेसफुल रहा एक तरह से, इसके पीछे के रीजंस जो एग्जाम्स में बहुत इंपॉर्टेंस रखते हैं। तो ये सब चीज़ें यहाँ पे स्टडी की जाएगी। उसके बाद हम कुछ रिलीजन्स यहाँ पे स्टडी करेंगे जो कि एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री में आते हैं, जैसे कि बुद्धिज्म। हम बुद्धिज्म स्टडी करेंगे, बुद्धिज्म में ओरिजिन कैसे हुआ, उनका डॉक्ट्रिन क्या है, उसके साथ साथ हम फीचर्स देखेंगे, डिक्लाइन कैसे हुआ, है ना, इंपॉर्टेंस क्या रहा, ये सब चीज़ें यहाँ पे पढ़ी जाएगी बुद्धिज्म की। उसी तरह से एक और रिलीजन है जिसको हम फिर से स्टडी करेंगे, वो होगा जैनिज्म। तो जैनिज्म एक और रिलीजन बनता है, उसमें भी हम यही सब चीज़ें स्टडी करेंगे, ओरिजिन कैसे हुआ, स्प्रेड कैसे हुआ, कंट्रीब्यूशन क्या रहा, डॉक्ट्रिन क्या था, ये सब चीज़ें यहाँ पे स्टडी की जाएगी। एक और रिलीजन जो हम पढ़ने वाले हैं वो है जैनिज्म। उसके बाद हमें प्री मौर्यन पीरियड को स्टडी करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जो प्री मौर्यन पीरियड है वो मौर्य आने के पहले, यानी चंद्रगुप्त मौर्य के ये जो किंगडम था मौर्यन किंगडम, ये एस्टेब्लिश करने के पहले कुछ और किंगडम्स इंडिया में हुआ करते थे जिसको प्री मौर्यन पीरियड कहा जाता है। तो प्री मौर्यन पीरियड में हम कुछ और यहाँ पे स्टडी करने वाले कुछ किंगडम स्टडी करेंगे, जैसे कि नंद डायनेस्टी, पर्शियन हो गए, अलेक्जेंडर हो गए, इन सबको हम थोड़ा थोड़ा यहाँ पे स्टडी करने वाले हैं। सो ये चीज़ें यहाँ पे स्टडी करेंगे, ईरान और ये सब यहाँ सभी है, है ना, ये पर्शियन एंड ईरान साइड, तो ये सब चीज़ें हम यहाँ पे स्टडी करने वाले हैं, तो आपको बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है प्री मौर्यन पीरियड में। उसके बाद हम मौर्यन पीरियड को स्टडी करेंगे। मौर्यन पीरियड जो हमारा स्टडी होगा वो चंद्रगुप्त मौर्य से स्टार्ट किया जाएगा, अशोक को भी हम यहाँ पे स्टडी करेंगे। इस तरह से हम यहाँ पे स्टडी करने वाले हैं। मौर्यन रूल को एक बहुत इंपॉर्टेंट रूल रहा है, मौर्यन पीरियड जो था ये बहुत इंपॉर्टेंट रहा है, तो इसको हम स्टडी करेंगे। मौर्यन जाने के बाद फिर पोस्ट मौर्यन या फिर जिसको प्री गुप्ता कहा जाता है, क्योंकि देखिए मौर्यन आते हैं, मौर्यन के बाद का जो बीच का टाइम है वो, और फिर गुप्ता आते हैं। सो ये जो बीच का टाइम है यहाँ पे आते हैं ये पोस्ट मौर्यन जिसको कहा जाता है या फिर प्री गुप्ता कहा जाता है, इन दोनों के बीच में। सो मौर्यन के बाद के इसलिए पोस्ट मौर्यन या गुप्ता के पहले के इसलिए प्री गुप्ता। तो यहाँ पे कौन कौन सी डायनेस्टीज, तो फॉर एग्जांपल सुंगाज हो गए, कानवाज हो गए, सातवाहनाज हो गए, इंडो ग्रीक्स हो गए, शकाज हो गए, कुषाण हो गए, इन सब लोगों को हम यहाँ पे स्टडी करने वाले हैं। सो, उसके ये ये सब चीज़ें यहाँ पे स्टडी होगी और फिर हम एंड करेंगे हमारे Ancient history का गुप्ता एज के साथ। तो हम गुप्ता एज पढ़ेंगे एंड में। सो, ये सब चीज़ों में और ऐसा नहीं है कि इतने ही TOPICS हैं Ancient history में, ये तो मैंने मेन मेन आपको TOPICS बताई, इसके अंदर और छोटे-छोटे बहुत सारे टॉपिक है जो कि हमें बहुत सारे TOPICS यहाँ पे कवर करना है Ancient history के, जो कि आपको एक ओवरऑल पूरी आइडिया मिल जाएगी Ancient history की। आपको बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं, पूरा आपका Ancient history जो है ये परफेक्ट हो जाएगा। जिस तरह से मैंने मॉडर्न बनाया है आपका एंशिएंट भी बना के दूंगा, आपको बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है। तो अब यहाँ पे आपका सवाल ये होता है सबसे ज़्यादा, देखिए जो भी स्टडी करता है उसका सबसे मेन सवाल ये है कि रेफरेंस बुक कौन सी यूज़ की जाए। सो रेफरेंस बुक्स जो होगी Ancient history के लिए वो मेनली जो हम यूज़ करेंगे वो होगी old NCERT of ancient India by Ram Sharan Sharma. तो rs sharma जी जो है उन्होंने लिखी हुई, वो ऑथर है इस बुक के, ओल्ड एनसीईआरटी जो है Ancient India की इसके। सो, इसके लिए आपको डरने की ज़रूरत नहीं, अगर आपको मार्केट में अवेलेबल हो जाती है तो ठीक है, अगर नहीं होती है या फिर अभी आप अगर चाहते हैं कि आपको तुरंत ही अवेलेबल हो जाए तो जी इसका जो पीडीएफ है वो मैंने रेफरेंस बुक्स का ये मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है मेरे Telegram Channel पे, तो मेरे Telegram Channel में ज़रूर जाए। मेरे Telegram Channel की जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, सो Telegram Channel को विजिट करें, वहाँ से आप पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हो। उसके साथ साथ आपको ये भी बता दूँ कि मेरा जो टेलीग्राम का चैनल है वो अगर आप ज्वाइन कर लेते हैं तो आपको बहुत सारी अपडेट्स मिलते रहेंगे, तो उसे ज्वाइन ज़रूर करें, यहाँ पे लिंक दी हुई है ताकि आपको बेनिफिट मिलते रहे।
उसके बाद मैं आपको ये बता दूं कि ये एक REFERENCE BOOK तो होती है हिस्ट्री के लिए, उसके साथ साथ एक और आपको अगर शॉर्ट में हिस्ट्री पढ़ना है Ancient history, तो आप यहाँ पे तमिलनाडु बोर्ड की जो हिस्ट्री की टेक्स्ट बुक है स्टैंडर्ड इलेवेंथ की, ये भी यहाँ पे पढ़ सकते हैं। तो इसका भी मैंने पीडीएफ अपलोड कर दिया है मेरे Telegram Channel पे, तो आप ये दोनों बुक्स का यहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं मेरा जो Telegram Channel है वहाँ से। तो old NCERT of ancient India by R S Sharma और तमिलनाडु बोर्ड की history text book of standard eleventh अगर पढ़ना चाहे तो ये, या फिर आप ये ये पढ़ के भी आपका पूरा हिस्ट्री कंप्लीट हो जाएगा ओल्ड एनसीईआरटी पढ़ के भी। अगर आप रिवाइज करना चाहते हो और ज़्यादा तो तमिलनाडु बोर्ड की पढ़ सकते हैं, या फिर आपके पास थोड़ा सा टाइम कम है, ये बुक थोड़ी सी बड़ी है, लेंदी है जो ओल्ड एनसीईआरटी है वो, तो आपको अगर शॉर्टकट करना है तो आप तमिलनाडु की बोर्ड की भी पढ़ सकते हैं अगर टाइम कम है तो। बट जिनके पास टाइम अच्छे से है या फिर जो पढ़ सकते हैं, कंप्लीट कर सकते हैं, उन्होंने ओल्ड एनसीईआरटी ही पढ़ना चाहिए। यही मेरा सजेशन होगा, क्योंकि ये पढ़ने के बाद आपको डिटेल में Ancient history की स्टडी हो जाएगी आप, और आपको बिल्कुल डरने की यहाँ जरूरत नहीं पड़ेगी। उसके बाद मैं आपको एक और चीज़ यहाँ पे बता देता हूँ हिस्ट्री। देखिए ये बुक जो है ये इस तरह से दिखती है, अगर आप डाउनलोड कर रहे या खरीद रहे हो तो ये उसका कवर पेज है और ये देखिए लिखा है ancient India the history text book for class eleventh R S Sharma. तो रामशरण शर्मा जी की लिखी हुई है, एनसीईआरटी की बुक है, national council for education research and training इनकी। सो ये गवर्नमेंट की ही बुक है और बहुत ज़्यादा एक्सेप्टेड है, बहुत अच्छी बुक है एक तरह से। और ये ऑथर जो है ये बहुत बहुत अच्छे ऑथर है रामशरण शर्मा जी। उसके साथ साथ मैं आपको ये बता दूं एक बात कि जो क्वेश्चंस है जो Ancient history से आएंगे वो ज़्यादातर आप देखते हैं कि प्री में आते हैं। मेंस में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं एंशिएंट से वो ज़्यादातर आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड होते हैं। तो आर्ट एंड कल्चर की सीरीज हम आगे स्टडी करने वाले हैं। बट हमको देखिए upsc अपने सिलेबस में जो लिखती है, अगर हम प्री का सिलेबस भी देखें तो देखिए upsc यहाँ पे जो लिखती है वो डायरेक्टली लिखती है history of India. Okay, so history of India लिखा हुआ है तो इंडिया के कोई भी हिस्ट्री से वो पूछ सकते हैं क्वेश्चन, उन्होंने कहीं भी लिखा नहीं है। बट इंडियन नेशनल मूवमेंट जो कि मॉडर्न में आता है आपको पता है, बट हिस्ट्री ऑफ इंडिया में वो एंशिएंट से पूछ सकते हैं, मिडिवल से पूछ सकते हैं, कहीं से भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। इसलिए हमें प्रिपेयर रहना बहुत ज़्यादा जरूरी है और अच्छा वेटेज देती है upsc एंशिएंट को भी। सो ये सब चीज़ें हमें अच्छे से स्टडी करना बहुत ज़्यादा जरूरी होने वाला है। उसके अलावा अगर मैं आपको बता दूं मेन्स का जो सिलेबस है उसमें जो पेपर टू है, पेपर टू, सो देखिए एडवर्टाइजमेंट का ही मैं आपको ये दिखा रहा हूँ सिलेबस, तो ये कहीं और का नहीं है, तो upsc ने भेजा हुआ है। तो यहाँ देखेंगे अपन पेपर टू जो है उसमें दिया हुआ है हमारा जो सिलेबस आता है जिसमें आता है हिस्ट्री। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इंडियन हेरिटेज एंड कल्चर या आर्ट एंड कल्चर का पार्ट बनता है और यहाँ पे लिखा हुआ है हिस्ट्री। सो ये हिस्ट्री से यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे क्या लिखते हैं देखिए, Indian culture will cover the salient aspects of art forms, literature, architecture from ancient to modern times, है ना। तो ये तो आर्ट एंड कल्चर का सिलेबस हो गया। दूसरा यहाँ पे लिखा जाता है मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री, है ना। तो यहाँ ये लिखा गया या फ्रीडम स्ट्रगल लिखा गया है। सो ये सब जो चीज़ें ये मॉडर्न का ज़्यादातर इस पे वेटेज होता है मेंस में। और यहाँ आप देख सकते हैं कि इंडियन कल्चर से यहाँ पे क्वेश्चन आते हैं। बट आपको कल्चर भी पढ़ना है तो आपको Ancient history के पहले आइडिया होनी चाहिए, या फिर आपको पहले प्री का प्री जो है ये क्लियर करना पड़ेगा तभी आप मेंस लिख सकते हैं। इसलिए Ancient history पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये आप अभी समझ रहे हैं। सो ये सब चीज़ें यहाँ पे आपको पढ़नी होगी।
Ancient history में। तो आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा, मैं बहुत शॉर्ट में और बहुत अच्छे से आपके सामने प्रेजेंट करूंगा, ऑर्गेनाइज्ड पैटर्न में आपके सामने प्रेजेंट किया जाएगा पूरा Ancient history, जिसके कारण आप लोग एक बहुत ही अच्छे तरीके से इन सब जो TOPICS है इनको आप कवर कर पाएंगे। तो आपको बिल्कुल डरने की ज़रूरत नहीं, मैं अभी आपके साथ Ancient history में आ चुका हूँ। सो यहाँ पे ये सब चीज़ें चलती रहेगी। उसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि आपको एमसीक्यू जो है ये भेजना है, तो एक मेरा मेक एमसीक्यू चैलेंज चलता है, जैसे कि जिन्होंने मेरे मॉडर्न के वीडियोस देखे उनको पता है। तो मेक एमसीक्यू चैलेंज के, अ, अ, चैलेंज के अंडर आपको क्या करना है, तो आपको कुछ ये जो, जो भी मेरे लेक्चर्स होंगे उससे रिलेटेड को जो भी TOPICS है वो उस पर आपको क्वेश्चन बनाना है, एमसीक्यूज बनाना है और वो कमेंट सेक्शन में पोस्ट करना है अगला लेक्चर आने के पहले आपके नाम के साथ। और इसका क्या होगा, तो इसके लिए मैं एक वीडियो बनाऊंगा, जो भी बनते रहेंगे क्वेश्चंस पे, एमसीक्यूज पे, वो आपके नाम के साथ आपके क्वेश्चन पब्लिश किए जाएंगे, जो आपके तरफ से एक हेल्प होगी सभी एस्पिरेंट्स को। या फिर आप ये भी कह सकते हैं कि, अ, जो एमसीक्यू बना सकता है वो एमसीक्यू सॉल्व करने में तो मास्टर बन ही जाएगा, तो बिल्कुल आपको टेंशन नहीं लेना, आप ये सब कर सकते हैं। जो एमसीक्यू आप भेज सकते हैं जिससे आपका खुद का बहुत अच्छी प्रैक्टिस होते रहेगी। सो ये एमसीक्यूज भेजते रहिएगा और इस तरह से हम शुरू करेंगे Ancient History of India को। एक और चीज़ आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो मेरे वीडियोस रहने वाले हैं एंशिएंट के, वो मैं ट्राई करूँगा, फिर भी देखिए बहुत मेरे प्र-, कोशिश होगी, बहुत ज़्यादा प्रयत्न करूँगा मैं कि 15 से 20 मिनट का ही एक वीडियो बने, 15 से 20 मिनट से ज़्यादा के टाइम का ना बने। सो यही मेरी कोशिश होगी। और ये जो आपके वीडियोस होंगे ये 15 टू 20 मिनट्स के ही होंगे, ये मेरी पूरी कोशिश करूँगा मैं। तो बहुत बड़े-बड़े वीडियोस नहीं होंगे, शॉर्ट वीडियोस ही बनाऊंगा जिससे, जिसके कारण आप इसको ईजिली देख पाए। ओके, तो आपको कोई भी अगर डाउट होता है तो आप लोग मेरे, अ, जो चैनल है जिसका नाम है Shreyas Badiye the peace lover, ये मेरा फेसबुक, ये मेरा इंस्टाग्राम का, अ, आईडी है, इस पे आप मुझे अपने डाउट्स पूछ सकते हैं। आप मुझे फेसबुक पेज पे भी फॉलो कर सकते हैं ताकि आपको और इन्फॉर्मेशन मिलती रहे और अपडेट्स मिलते रहे। मेरे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं जिसके चलते आपको अपडेट्स हमेशा मिलते रहे। कुछ, अ, जो भी बुक्स है उनके कभी मैं आपको कुछ अवेलेबल करा दे सकता हूँ पीडीएफ, तो वो सब चीज़ें भी यहाँ पे आप ज्वाइन कर सकते हैं। Shreyas Badiye ये मेरा यूट्यूब चैनल है, इसको आप ज्वाइन करेंगे सो आपको, अ, अ, सब्सक्राइब और बेल आइकॉन को जब आप प्रेस करेंगे तो आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती रहेगी और मेरे आने वाले वीडियो के अपडेट्स भी आपको मिलते रहेंगे। सो इस तरह से हम काम करना शुरू करेंगे और आपका जो वीडियो है Ancient history का वो कल फर्स्ट वीडियो आएगा जो कि होगा हमारा प्री हिस्टोरिक एज से। सो तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और अच्छे से पढ़ाई करें, रेगुलरली पढ़ाई करें, रेगुलरली रिवीजन करते रहे। इसी उम्मीद के साथ मैं Shreyas Badiye आपसे अगले लेक्चर में मिलूंगा, फर्स्ट लेक्चर में मिलूंगा एंशिएंट के। तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो।